वैसे तो आज हम बहुत कुछ सीखने वाले हैं, पर सबसे पहले आपके मन में सवाल होगा, ये जो 22 परसेंट का रिटर्न है हर साल कैसे बना पाएंगे? क्योंकि एक दो साल तो कोई भी आपको बना के दिखा देगा। मैं लगातार आपको पाँच साल तक बाईस परसेंट का रिटर्न है यह बना के दिखाऊंगा, वो भी जिस mutual fund को आप बाय कर रहे हो सिर्फ उसी को ही, कुछ दूसरे नए स्टॉक को बाय करके नहीं। तो नॉर्मली क्या है, आप अगर इंडेक्स फंड में इन्वेस्ट करते होंगे, बहुत सारे लोग करते हैं, तो आप क्या है, आपको पाँच साल के लिए जो एवरेज रिटर्न है वो चौदह परसेंट का मिल रहा है। तो इस हिसाब से आपका पैसा डबल होने में कितना टाइम लगेगा? लगभग आपको लग जाएंगे छः साल ग्यारह महीने। पर आप मेरी मेथड का यूज़ करेंगे तो लगभग आप मिनिमम पाँच साल में अपना पैसा है डबल कर लेंगे।
Meanwhile.
क्या बात कर रहे हो, बाईस परसेंट का investment में पाँच साल तक लगातार प्रॉफिट दोगे? चलो भैया करके दिखाओ जल्दी से। अब ऐसा क्यों हो रहा है और ऐसा कैसे हो रहा है, हमें यह जानना होगा। तो चलिए मैं आपका पहले सवाल का जवाब दे देता हूँ, क्यों का। नॉर्मली हम सभी लोग stock market में कैसे इन्वेस्ट करते हैं, हम अपनी एक एसआईपी कर देते हैं mutual fund में, जो इंडेक्स हो, हाइब्रिड हो या कोई सा भी mutual fund हो, जहां आपका ऑटोमेटिक पैसा कटता रहता है पाँच तारीख को या दस तारीख को, जो भी तारीख आपने सिलेक्ट करी हो उस हिसाब से आपका पैसा कटता रहता है। हम यह नहीं देखते कि stock market अप है या डाउन है, बस हम पैसा लगाते रहते हैं। पर आज के video में मैं आपको एक ऐसा तरीका बताऊँगा जहाँ stock market बेस्ट टाइम रहेगा बाइंग के लिए, जब वो हल्का सा डाउन होगा तभी आपको बाइंग का मौका मिलेगा और आप इतना अच्छा प्रॉफिट है बना लेंगे। तो चलिए हम इस तरीके को आज सीखेंगे। तो मैं इसका एग्जांपल भी आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर आप ये जो इंडेक्स है इसका चार्ट देख सकते हैं। नॉर्मली तो आप रैंडम बाइंग करेंगे, पर जब आप मेरी मेथड का यूज़ करेंगे तो यहाँ पे आपको बाइंग का मौका यहाँ पर मिलेगा। ये मैं आपको सिखाऊंगा, आप इसकी टेंशन मत लीजिए। तो आप यहाँ से आप देखेंगे तो आपको दस परसेंट का रिटर्न मिला, पर हमने बाइंग कब करी थी आप देख सकते हैं, हमने एक अक्टूबर को बाइंग करी थी और आज तारीख कितनी है, एक दिसंबर, दो महीने में दस परसेंट का रिटर्न। और इससे पहले आपको बाइंग का मौका यहाँ पर मिलेगा। यहाँ पर आप क्या देख सकते हैं, सत्रह जुलाई, अगर आप यहाँ से बाइंग करते तो यहाँ से आप क्या रिटर्न देख सकते हैं, तेईस परसेंट का मिला। अभी भी साल है, खत्म नहीं हुआ। और इससे पहले आपको एक बाइंग का मौका यहाँ पर मिलेगा। अगर आप यहाँ पर बाइंग करेंगे तो क्या होगा, यहाँ से आप क्या रिटर्न देख सकते हैं, आपको इजीली सोलह परसेंट का मिल रहा है। तो आप यहाँ पर क्या देख सकते हैं, आप इस mutual fund को बाय करेंगे पर बाइंग का मैं आपको परफेक्ट टाइम बता दूंगा। जैसे आप कमेंट में लोगों से पूछते हैं कि हमें स्टॉक को किस समय बाय करना चाहिए या mutual fund को, तो आज मैं आपको बस वही तरीका बताने वाला हूँ कि जब market डाउन पे हो बेस्ट टाइम बाइंग के लिए, वो हम पता लगा लेंगे। अब चलिए मैं आपके दूसरे सवाल का उत्तर दे देता हूँ कैसे। उसके लिए हम क्या कर रहे हैं, हम एक इंडिकेटर का यूज़ कर रहे हैं, RSI indicator का। अब बहुत सारे लोग बोलेंगे कि stock market में इंडिकेटर काम नहीं करता और बहुत सारे लोग बोलेंगे कि इंडिकेटर हमेशा काम करता है। तो ये सारी चीज़ों को मैं एंड तक कवर करूंगा। ये सारी चीज़ें मैंने बहुत ही ज़्यादा डिटेल में सीखी है। जब मैंने अपना national institute of stock market का सर्टिफिकेशन करा है तो मुझे पता है मैं क्या बोल रहा हूँ। इंडिकेटर काम भी करते हैं पर हमेशा नहीं करते हैं। इंडिकेटर की डेफिनेशन ही ये होती है, जब भी market डाउन साइड जाएगा तो ये इंडिकेटर आपको पहले बता देगा, इंडिकेशन दे देगा कि market डाउन जाने वाला है। कंफर्मेशन नहीं होता है, पर हम कंफर्मेशन पे ट्रेड करेंगे, वही मैं आपको बताने वाला हूँ। उसके लिए सबसे पहले हमें एक इंडिकेटर समझना होगा, RSI indicator. तो ये जो RSI indicator है, सबसे पहले हम यह देख लेते हैं कि आप इसे चार्ट पे कैसे अप्लाई करेंगे। ये जो इंडिकेटर है, आपको एक अच्छी बात है, आपको ज़ेरोधा पे, अपस्टॉक पे, हर जगह मिल जाएगा। और मान लीजिए अगर आपके पास ज़ेरोधा और अपस्टॉक पे अकाउंट नहीं है तो आप ट्रेडिंग व्यू पे जाइएगा। ट्रेडिंग व्यू एक फ्री सॉफ्टवेयर है, बस आपकी गूगल की आईडी लगती है। यूट्यूब पे डालिएगा ट्रेडिंग व्यू कैसे यूज़ करते हैं, ईजिली सीख लेंगे। हम reel, YouTube video time pass बहुत करते रहते हैं। अगर आप ट्रेडिंग व्यू चलाना भी सीख जाएंगे तो वो आपको फ्री में अकाउंट दे देगा। अब चलिए सबसे पहले मैं आपको इसे अप्लाई करना सिखाता हूँ, फिर हम इसे डिटेल में समझेंगे। ये जो इंडिकेटर अप्लाई करने के लिए आपको क्या करना होगा, नॉर्मली आप यहाँ पर ज़ेरोधा देख सकते हैं। ये इंडिकेटर को सबसे पहले हम हटा देते हैं क्योंकि हमें इसे लगाना हो। तो ये जो इंडिकेटर का ऑप्शन है यह मिलेगा। इस इंडिकेटर पे यहाँ पे आपको टाइप करना है RSI। सिर्फ आप RSI लिखेंगे तो आज का ये जो इंडिकेटर है आपको मिल जाएगा रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स। इस पर क्लिक करेंगे, यह चार्ट पे अप्लाई हो गया। अब ये इंडिकेटर है, अगर आप फुल स्क्रीन पर देखेंगे तो कुछ इस प्रकार दिखेगा। तो मैं आपको चलिए व्हाइट बोर्ड पे समझा देता हूँ ताकि हम और अच्छे से समझ पाए। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इस RSI indicator को ड्रॉ कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपको दो एक्सिस मिलेगी। यहाँ पर आप क्या देख सकते हैं, यहाँ पे आपको लेवल मिलेगा कि ये जो RSI है 0 से लेके 10, 20, 30, 40 से लेके ये 100 तक जाता है। यहाँ पे आपको एक स्केल मिलेगी कि RSI चलता कैसे, और यहाँ पे आपको टाइम मिलेगा 9, 15, 10। यहाँ आप समझ गए। अब आपको दो लेवल मिलेंगे यहाँ पर, एक अपर लेवल और एक लोअर लेवल। जो आप यहाँ पर मैं एक इमेज लगा दूंगा देख सकते हैं। ये जो अप साइड वाली लाइन है इसे हम क्या बोलेंगे, अपर लेवल बोलेंगे। और ये जो डाउन साइड वाली लाइन है, बहुत सारे लोग क्या बोलते हैं इसे, लोअर लेवल। या तो आप इसे लोअर लेवल भी बोल सकते हैं या आप क्या बोल सकते हैं, लोअर लिमिट भी बोल सकते हैं। बोलने से कुछ फर्क नहीं पड़ता, हमें बस समझना है। तो ये दोनों तो आप समझ गए। अब आपको एक और लाइन मिलेगी। ये जो लाइन है इसका कलर हम बदल लेते हैं। यहाँ पे आपको एक ऐसी लाइन मिलेगी। ये जो लाइन है इस लाइन को ही RSI बोलते हैं। ये हमारी लाइन क्या है, RSI है। बस सारा खेल क्या है, इस लाइन का है। इस लाइन को सीख गए ना तो ये स्ट्रेटेजी को आराम से समझ लोगे। अब ये लाइन क्या है, ये लाइन में दो चीज़ें होती है। यहाँ आप लेवल समझ गए और ये जो लाइन है लाइन समझ गए। अब ये जो लाइन है इसकी सबसे पहले मैं आपको RSI की ये जो सेटिंग है इस पर क्लिक करूंगा और यहाँ पे आप इनपुट पर दो चीज़ें देख सकते हैं। आपको एक ऑप्शन मिलेगा लेंथ की। लेंथ में आपको यहाँ पर क्या ऑप्शन मिल रहा है, 14। इसका क्या मतलब होता है 14? सबसे पहले मैं आपको इसका मतलब बता देता हूँ। अगर यहाँ पर 14 है इसका मतलब क्या है, ये जो पिछले 14 कैंडल बन रही होगी। अब कैंडल क्या होता है आप वह भी देख लीजिए। ये जो आप देख रहे हैं छोटी छोटी कैंडल ये होती है। अगर 14 लिखा है तो ये पिछली ये जो 14 कैंडल है इनको लेगी और इनमें कैलकुलेशन करके ये लाइन बनाएगी। आप चाहें तो ये जो 14 लाइन है आप 14 की जगह 10 भी कर सकते हैं। अगर आप 10 करेंगे तो ये जो पिछली 10 लाइन है उसे लेके बनेगी। आप समझ गए। तो लेंथ को हमें सिर्फ हमेशा 14 ही रखना है। तो आपको लेंथ पे तो इतना ध्यान देना नहीं है इन्वेस्टमेंट के रिलेटेड। अब हमें ये लाइन समझनी है। लाइन में आप एक लोअर लिमिट देखेंगे और एक अपर। तो जब भी आप देखेंगे कि ये जो आपकी प्राइस है, जब ये येलो वाली लाइन है, ये येलो वाली लाइन को आप यहाँ पर मान लीजिए 30 का लेवल। जब ये जो प्राइस है 30 के नीचे आ जाती है, जैसे यहाँ पर ये जो लाइन है ये 30 का लेवल है और ये जो आपका RSI है इस 30 के नीचे यहाँ पर आ गया। जब आपका RSI इस लेवल पे आएगा तो यहाँ पे आपको क्या करनी है, बाइंग करनी है। और बाइंग कब करनी है वो भी इंपॉर्टेंट है। आपका स्टॉक है या आपका mutual fund है, स्ट्रॉन्ग होना चाहिए।
आप इस strategy को आंख बंद करके इंडेक्स में यूज कर सकते हो। अब आप आज के video में इंडेक्स और इंडेक्स फंड बहुत ही ज़्यादा सुनने वाले हैं, तो हमें पता होना चाहिए ये होते क्या है। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि इंडेक्स क्या होता है। तो हम उदाहरण के लिए मान लेते हैं, इंडिया का जो इंडेक्स है उसका नाम निफ्टी है और जो दूसरा इंडेक्स है उसका नाम सेंसेक्स है। तो हम निफ्टी से समझते हैं। अब ये जो निफ्टी है ना, निफ्टी इंडिया की जो टॉप फिफ्टी कंपनियाँ हैं अलग अलग सेक्टर की, जैसे मान लीजिए बैंकिंग सेक्टर की, आईटी सेक्टर की, ऑटोमोबाइल सेक्टर की, टेलीकॉम सेक्टर की, ऐसे अलग-अलग सेक्टर की 50 कंपनियों को मिलाकर एक इंडेक्स बनाया गया है। अब ये जो 50 कंपनियां हैं, इन कंपनियों का एक ग्रुप बना दिया गया और ये जो ग्रुप है इस ग्रुप का नाम रख दिया निफ्टी। तो इसे फुल फॉर्म में हम क्या कहते हैं, निफ्टी 50। और ऐसे ही सेंसेक्स बनाए। सेंसेक्स इंडिया की जो टॉप 30 कंपनी है अलग-अलग सेक्टर की, उनको मिलाकर बनाया गया है। तो ये जो दोनों सेक्टर है यह काम क्या आते हैं, ये आपको यह बताते हैं कि इंडिया का जो stock market है वो कैसा परफॉर्म कर रहा है। अब हमें यह तो पता चल गया कि इंडेक्स क्या होता है। अब यही इंडेक्स है, आप इसे डायरेक्ट नहीं खरीद सकते। इसे खरीदने के लिए दूसरी टाइप की चीज़ें बनाई गई है जो आप इंडेक्स फंड खरीदते हैं। तो इंडेक्स फंड कुछ नहीं होते, इंडेक्स फंड एक इंस्ट्रूमेंट है जिससे आप ये इंडेक्स है, इंडेक्स में पैसा लगा सकते हैं। अगर आपने इंडेक्स फंड में पैसा इन्वेस्ट करा है, इसका क्या मतलब है, आपने इंडिया की टॉप 50 कंपनी में इन्वेस्ट करा है। अब ये जो मैंने आपको इंडेक्स बताया ये एक ही टाइप का इंडेक्स था जिसमें हमने निफ्टी और सेंसेक्स कवर करा। ऐसे ही बहुत टाइप के इंडेक्स होते हैं, जैसे बैंकिंग का इंडेक्स अलग है, आईटी का इंडेक्स अलग है। पूरे इंडिया को रिप्रेजेंट करने के लिए जो मेन सेक्टर बनाया गया है उसे हमने निफ्टी और सेंसेक्स बोला है। तो आप यह समझ गए होंगे। क्योंकि निफ्टी इंडेक्स की क्या बात होती है, इंडेक्स लॉन्ग टर्म में हमेशा अप ट्रेंड में होता है। अगर आप निफ्टी का 10 साल का चार्ट उठाओगे तो आप हमेशा यही देखोगे कि ये निफ्टी है, भले ही अप डाउन जाता है पर हमेशा अपसाइड जाता है। या फिर आपको उन कंपनियों को उठाना है जो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग हो, जैसे Tata motor, H D F C bank. उन कंपनियों को नहीं उठाना है जो फ्रॉड करके बैठी है, यस बैंक। प्लीज़ इन इस investment strategy को यस बैंक या फिर ये जो पेनी स्टॉक वाली कंपनी है उन पर यूज़ मत करिएगा। दूसरे यूट्यूबर की तरह नहीं बोलूँगा हर जगह काम करती है, ये फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी पे काम करती है। H D F C, Tata Motors या फिर आपका जिस पे भरोसा है, जैसे रिलायंस पे करते हो या अडानी पे करते हो, ठीक है, जिस पे करते हो उस पे करना, मुझ पे मत आना। मैं बता रहा हूँ टाटा मोटर्स पे और इस पे। अगर आप चाहते हैं कि मैं आपको एक और video बनाऊँ जिसमें हम यह देख सकें कि आप स्टॉक कैसे सिलेक्ट करते हैं, तो हम वो भी देखेंगे। पर आपको यह समझना है कि आप इसे वहाँ यूज़ करेंगे जो कंपनी बहुत स्ट्रॉन्ग हो। इंडेक्स फंड में आप आंख बंद करके यूज़ कर सकते हैं। अब आपको दो चीज़ें ध्यान देना है, जब भी RSI का लेवल है यह थर्टी के बिलो जाएगा तो यहाँ से क्या होता है, आप बाइंग कर सकते हैं। बाइंग का रीज़न क्यों है, ये वाला लेवल ओवरसोल्ड होता है। ओवरसोल्ड मतलब जब प्राइस बहुत ही ज़्यादा गिर चुकी होती है तब वो थर्टी के लेवल पे आती है, और अगर कंपनी स्ट्रॉन्ग हुई तो वो हमेशा यहाँ से अपसाइड जाती है। जैसा मैंने आपको लाइव चार्ट में तो एग्जांपल दिखाया ही था, वहाँ आप समझ गए थे। तो जब भी थर्टी के नीचे आएगी तो आप बाइंग करेंगे, और अपोजिट होगा। जब भी ये जो RSI का लेवल है ये सेवेंटी क्या सेवेंटी के लाइन के ऊपर जाएगा, है ना, ये लाइन का पता भी आपको चल जाएगा। चलिए ये भी मैं आपको बता ही देता हूँ। यहाँ से अगर आप सेटिंग पे आएंगे और फिर आप स्टाइल पर आएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अपर लिमिट सेवेंटी है, लोअर लिमिट थर्टी है। तो ये अपसाइड वाली लाइन सेवेंटी का लेवल बता रही है और डाउन साइड वाली सिक्सटी का। आप समझ गए, दोनों चीज़ें साथ में चलती जा रही है। तो जब भी प्राइस इस सेवेंटी के लेवल के ऊपर जाएगी यहाँ पे, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको प्रॉफिट बुकिंग का सोचना है। या तो आप यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग करेंगे, यहाँ पे आप न्यू पोजीशन है, यहाँ पे आप बाइंग की पोजीशन नहीं बनाएंगे, क्योंकि क्या होता है ये वाले लेवल को बोलते क्या है, बोलते तो इसे ओवरबोट है। ओवरबोट का मतलब क्या है, ये जो स्टॉक है या जोन सा भी चार्ट है ये बहुत ही ज़्यादा खरीदा जा चुका है। अब यहाँ से क्या चांस होता है, मार्केट डाउन साइड जाएगा, पर हमेशा नहीं होता। अगर कोई स्टॉक बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है तो वह 70 वाले लेवल को पार करके भी 90 तक जाता है और थोड़े साइड अप साइड जाता है, फिर डाउन आता है। पर ये ऐसा कब होता है, ये 10 में से ऐसा दो बार होता है। पर आपको ये दो बार के भरोसे नहीं चलने, हमें हमेशा चलना है आठ बार के भरोसे। इसलिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम बाइंग की पोजीशन नहीं बनाएंगे। अगर RSI 80 के ऊपर जाएगा तो आप हमेशा यहाँ पे क्या सोचेंगे, आपको सेल करना है। तो आप इजीली समझ गए, जब भी RSI 30 के बिलो आएगा तो आप बाइंग के लिए जगह ढूंढेंगे, और जब ये 70 के ऊपर चले जाएगा तो आप देखेंगे प्रॉफिट बुक करना है। अब ये जो इतना बड़ा एरिया बच गया, ये जो एरिया है, इसमें आपको क्या करना है, कुछ नहीं। stock market में एक बहुत बड़ी चीज़ है आम इन्वेस्टर के लिए कि उन्हें हर समय कुछ करना रहता है कि हर महीने बाय कर लेंगे, ये बाय कर लेंगे, ये बेच दिया। अगर स्टॉक का लेवल आपका 30 और 70 के बीच है तो ना तो आप यहाँ बाइंग में इंटरेस्टेड रहेंगे ना सेलिंग में। वो intraday ट्रेडर्स के लिए वो बात अलग है, उसमें हम कभी और डिस्कस करेंगे, आज इन्वेस्टिंग में करें। तो 30 से 70 के लेवल के बीच में आपको कुछ नहीं करना है। आपको क्या करना है, 30 से नीचे आएगा तो आप बाइंग करेंगे और 70 से ऊपर जाएगा तो आप प्रॉफिट बुकिंग के बारे में सोचेंगे। ऐसा नहीं है 70 पोस्टर से ही कूद गए प्रॉफिट बुकिंग करने, वो भी हम डिटेल में धीरे-धीरे समझेंगे। तो चलिए अब मैं आपको ये जो लाइव चार्ट है इस पे सिखा देता हूँ। तो लाइव चार्ट पे आपको क्या करना है, अब आपको कुछ ये जो RSI है इसे हम फुल पे आ जाते हैं और यहाँ से हम इंडिकेटर में फिर से एक RSI है इसे अप्लाई कर लेते हैं, ताकि अब हम जो चीज़ें हमने सीखी है उसे हम लाइव चार्ट पे भी अप्लाई करना सीखें। तो ये अप्लाई हो गया। अब ये जो आज की स्ट्रेटेजी है, आप सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पर टाइम फ्रेम पर आएंगे और यहाँ पर आपको ये सबसे पहले आप यहाँ चार्ट पे आएंगे, ये जो डी दिख रहा है आप इस पर क्लिक करके इसे वन डे सिलेक्ट करिए। इसका क्या मतलब हो गया, ये जो एक कैंडल बन रही है ये एक दिन को बता रही है और नेक्स्ट कैंडल अगले दिन को। आप यह समझ गए, तभी आपको ये जो रिजल्ट है यह मिलेगा। अब आपको यहाँ पर ये जो RSI है इसकी ये जो सेटिंग है इस पे आना है, है ना, ये सेटिंग पे आना है और यहाँ पे आपको ये जो अपर लिमिट है 70 दिख रही है, इसकी जगह आपको क्या करना है, 68 करना है। और ये जो लोअर लिमिट 30 दिख रही है इसकी जगह आपको क्या करना है, 32 करना है और ओके कर देना है। अब मैंने आपको क्या चीज़ें सिखाई थी कि अगर प्राइस इस लोअर वाली लिमिट पे जाएगा टच करने, तो यहाँ से आप क्या लेंगे, बाइंग का ट्रेड लेंगे, और अपर वाली लिमिट पे जाएगा तो यहाँ से आप प्रॉफिट बुकिंग का सोचेंगे। 30 के नीचे तो आपको बाइंग करना है, 70 के नीचे बाइंग नहीं करना है। आप 70 के ऊपर आपको क्या करना है, प्रॉफिट बुकिंग के बारे में सोचना है। तो अब हम देख लेते हैं। सबसे पहले आपको क्या देखना है, अगर जैसे ही ये RSI इस लेवल को टच करेगा तो हमें बाइंग का ट्रेड है यह सोचना चाहिए।
तो अब हम अगर लाइव चार्ट पे देखेंगे तो सबसे पहले आप यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो प्राइस है ये 32.6 पे है। मतलब मैंने आपको क्या बताया, हमने सेटिंग में इसे क्या करा है, लोअर वाली साइड को 32 और अपर वाली साइड को 68। तो ये 32 के रेंज में जब तक होगी 32.9 तक, तो आप बाइंग के बारे में सोचेंगे। तो ये कहाँ पे, ये 32.68 पे है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक बाइंग का investment का डिसीजन है वो लेंगे। तो आप यहाँ पर क्या देखेंगे कि यहाँ पर ये 32 पे गई। अब हमें चार्ट को और जूम इन करना पड़ेगा और आप देखेंगे यहाँ पर जब 32 लिख के आ रहा है तो कैंडल का कलर क्या बना है, रेड। अब आपको बाइंग का ट्रेड कैसे लेना है, जब पहली एक ग्रीन कैंडल बनेगी तब आप बाइंग का ट्रेड लेंगे। इसके बाद आप देख सकते हैं और यहाँ पर आपको क्या देख सकते हैं, ये जो नेक्स्ट कैंडल है ये ग्रीन बनी। तो जैसे ये ग्रीन कैंडल बनेगी और डे क्लोज होगा, डे क्लोज होने दीजिएगा, जैसे इस दिन ट्रेडिंग बंद हो गई तो आप यहाँ पर अपना एक जो बाइंग का investment डिसीजन है वो लेंगे और यहाँ पे आप अपना mutual fund है अपनी ऐप से जाके बाई कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपको एक लोअर साइड मिल जाएगा। इसके बाद हम यहाँ पर अगर आप प्रॉफिट देखेंगे तो आप देख सकते हैं ये जो बाइंग थी ये हमें कब मिलती, 30 सितंबर को, 30 सितंबर को मिलती। और आप आज देख सकते हैं आज की तारीख क्या है, 1 दिसंबर है। मतलब अक्टूबर और नवंबर दो महीने में लगभग आपने 10% का रिटर्न है बना लिया होता। अब इससे पहले आप फिर से बाइंग का ट्रेड कब लेंगे, इससे पहले आपको फिर से आना है चार्ट पे और यहाँ पर आपको क्या देखना है कि फिर से RSI थर्टी के थर्टी टू के लेवल जाना चाहिए नीचे, ये जो लोअर लिमिट है इसके नीचे। इससे पहले नीचे कहाँ गया आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर आपका फिर एक बाइंग का पोजीशन बनता। बाइंग का पोजीशन आपका कहाँ बनता है, ग्रीन कैंडल पर। तो यहाँ पर आपको एक बाइंग ले लेनी थी और यहाँ से अगर आप बाइंग करके प्रॉफिट देखते हैं तो हम करंट डे तक अपना प्रॉफिट देख लेते हैं कि आज तक आपने इस ट्रेड में कितना प्रॉफिट कमाया होता। तो सबसे पहले आपको बाइंग किस तारीख को मिलती, 17 जून को। ये जो ग्रीन कैंडल है यहाँ पे आप बाइंग करते और इसके बाद अगर आप करंट डे तक अपना प्रॉफिट देखते हैं तो आप देख सकते हैं लगभग हमने 22% का रिटर्न बना लिया होता। 17 जून से आप 1 दिसंबर तक प्रॉफिट देख सकते हैं, ज़्यादा दिन नहीं हुए। और हमें क्या चाहिए, हमें 22% का रिटर्न एवरेज मिल रहा है अगर आप इसे 5 साल तक ट्रेड करेंगे। पर अगर आपने सिर्फ 20% का रिटर्न भी बना लिया ईयरली तो भी आप 5 साल में पैसा अपना डबल कर सकते हैं। तो प्लीज़ आप ज़्यादा लालच में मत पड़िएगा। अब आप में से बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि अब हम mutual fund बाय करेंगे तो इसी की मदद से करेंगे, क्योंकि ये कितना अच्छा है, हर बार आपको बहुत ही ज़्यादा प्रॉफिट दे रहा है। अब इसकी दो दिक्कत है, आपको वो समझना होगा। पहली दिक्कत तो ये है, आपको ये हर महीने बाइंग का ट्रेड नहीं देगा। मैं आपको फिर से समझा देता हूँ। जैसे आप देखेंगे पहला बाइंग का ट्रेड आपको कहाँ मिला, सितंबर में, और इससे पहले आपको बाइंग का ट्रेड कहाँ मिला, जून में मिला, और इससे पहले आपको एक ट्रेड कहाँ मिलेगा, मई में मिलेगा, और मई से पहले आपको कहाँ मिलेगा, मार्च में। तो आप देख सकते हैं एक साल में लगभग आपको 4 से 5 अपॉर्चुनिटी ही मिली, और महीने कितने थे, 12। तो आप हर महीने कैसे ट्रेड करेंगे, यह पहली दिक्कत है इस trading strategy की।
अब आपने यह प्रॉब्लम तो देख ली कि ये strategy एक अच्छी तो है, पर इसमें प्रॉब्लम क्या आ रही है, हम हर महीने इन्वेस्ट नहीं कर सकते। तो इ-, तो इसका सॉल्यूशन क्या है, आप नॉर्मल जो investment करते हैं वो करते रहिए, पर जब भी आपको बाइंग की अपॉर्चुनिटी मिले तो उस टाइम आप क्या करिए, आप अपना थोड़ा सा फंड बचा के रखिए और जब आपको यह अपॉर्चुनिटी मिलेगी, ये जो मैंने आपको strategy सिखाई है इसके हिसाब से, तब आप अपना वह जो फंड है वहाँ पे लगा दीजिए और फिर आप नॉर्मल investment करिए। फिर मान लीजिए दो महीने बाद आपको फिर से अपॉर्चुनिटी मिलती है तो आप फिर से investment है कर सकते हैं। तो इस हिसाब से यह प्रॉब्लम है यह भी दूर हो जाएगी।
और दूसरी दिक्कत है वो भी बताता हूँ, क्योंकि हर हर चीज़ में अगर अच्छाई है तो बुराई भी है। तो दूसरी बुरी बात क्या है, जब भी stock market में एक बहुत बड़ा क्रैश आता है, जैसे कोविड आया था, तो मैं आपको वह बताता हूँ। तो कोविड वाला क्रैश हमारा आया था 2020 में, है ना। यहाँ पे आप क्या देखेंगे, ये जो RSI की वैल्यू है ये लगभग आप देख सकते हैं कि 17 पर आ गई थी और ये थोड़े टाइम तक रही थी। अगर आप इसका समय देखेंगे कि ये कब तक इतने नीचे रही थी, तो ये 26 फरवरी से लेके 25 मार्च तक नीचे रही थी। तो अब आप 26 फरवरी से लेके 25 मार्च तक, यहाँ पे आपका एक महीना हो गया, तो इस एक महीने में आप बाइंग का ट्रेड कैसे लेंगे? इस strategy अगर ये 30 के नीचे जाती है तो एक महीने में आपको क्या करना है, एक ही बाइंग का ट्रेड लेना है। और अगर ये उस महीने पूरा नीचे रहती है तो आप उस महीने अगला बाइंग का ट्रेड नहीं लेंगे, आप नेक्स्ट मंथ का वेट करेंगे। जैसे फरवरी के बाद मान लीजिए मार्च आया और ये फिर से अगर 30 के नीचे है तो आप अगला बाइंग का ट्रेड लेंगे। तो एक महीने में आपको एक ही बाइंग का ट्रेड लेना है। RSI की दूसरी क्या दिक्कत है कि अगर stock market में बुलिश ट्रेंड है तो ये अपसाइड भी बहुत ज़्यादा जाता रहता है, तो आपको यह ध्यान देना है जब market में बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग ट्रेंड होता है तो ये RSI थोड़ा प्रॉब्लम कर सकता है। अब इससे बचाव के लिए हमने क्या करा, हमेशा हम अच्छे स्टॉक में बाय करें। जैसे हम इंडेक्स के ये जो mutual fund है उनमें बाइंग कर रहे हैं। मैंने आपको बोला आप पेनी में बाई नहीं करेंगे, यस बैंक जैसी कंपनी में बाई नहीं करेंगे, क्योंकि ये जो कंपनियां हैं ये क्या होती है, इन्होंने फ्रॉड कर रखा है तो लोगों को इस पर भरोसा नहीं है। तो इसका ये जो RSI है ये हमेशा डाउन जाता रहता है और डाउन ही जाता रहता है, तो आप इसमें बाइंग करते रह जाएंगे, करते रह जाएंगे। इस strategy में आपको ध्यान देना है कि आप अच्छी कंपनी में बाय करिए। इंडेक्स फंड में तो आप कर ही सकते हैं, और अगर आप स्टॉक में करना चाहते हैं तो आप क्या करिए, आप टाटा मोटर्स में करिए, HDFC में, अपनी रिसर्च करिए, जो कंपनी आपको स्ट्रॉन्ग लगती है उसमें आप इसका यूज़ करेंगे तो आप अच्छा पैसा कमाएंगे। अगर आप चाहते हैं मैं आपको एक video बना के दूं जिसमें आप पता लगा सके कि कौन सी stocks अच्छे हैं और कौन से mutual fund अच्छे हैं, तो आप कमेंट करिएगा। अगर कमेंट 100 से ज़्यादा हुए तो मैं आपको video है बना दूंगा और ये जो एंड का कार्ड आ रहा है इसमें आपको लगा के दे दूंगा।